कार्तिक पूर्णिमा कार्तिक पूर्णिमा एक ऐसा पर्व है जो हिंदू, सीख और जैन सभी धर्मों के द्वारा मनाया जाता है कार्तिक पूर्णिमा कार्तिक महिने का आखेरी दिन है इस वर्ष कार्तिक पूर्णिमा 30 नवंबर को है वैश्णो परंपरा में कार्तिक महा को दामोदर महा के रूप में जाना जाता है दामोदर भगवान श्री कृष्ण का ही नाम है हिंदू पंचांग के हिसाब से कार्थिक महा चंद्र महीनों में सबसे पवित्र मह माना जाता है कार्थिक पुर्णीमा के दिन पवित्र नदियों में इस नान का बहुत अधिक महत्व है मानता है कि इस नान के बाद दान देने से पुर्णी मिलता है इस बार कार्थिक पुर्णीमा पर सर्वार्थ सिध्धी योग एवं वर्धमान योग बन रहे हैं इस कारण इस बार की कार्थिक पुर्णीमा का महत्व और भी बढ़ जाएगा इस पर्व को त्रीपुरारी पुर्णीमा और देव दिवाली के नाम से भी जाना जाता है कार्थिक पुर्णीमा को मनाने के पीछे कुछ पौराडिक कथाएं जुड़ी है सबसे पहली कथा जुड़ी है भगवान विश्नु के मतस्य वतार लेने से विश्णु पुरान के अनुसार भगवान विश्णु ने कुल दस अवतार धारन किये थे उनमें सबसे पहला अवतार मतस्य अवतार था मतस्य अवतार में उन्होंने प्रलय काल के दोरान वेदों की रक्षा की थी माना जाता है कि इसी दिन भगवान विश्णु ने मतस्य अवतार धारान किया था भगवान का यह अवतार कार्थिक पुर्णीमा के दिन होने से व्यश्नमत में इस पुर्णीमा का विशेष महत्व है अगली कहानी भगवान शिव से सम्बंदी थे कार्तिक पुन्यमा के दिन भगवान शिव को त्रिपुरारी का नाम मिला था इस दिन भगवान शिव ने राक्षस त्रिपुरा सुर का वद किया था इस राक्षस के मारे जाने पर तीनों लोकों में फिर से धर्म की स्थापना हो गए थी और भगवान शिव को त्रिपुरारी कहा जाने लगा साथ ही राजस्थान के पुषकर में पुषकर मेला प्रवबोधनी एकादशी पर शुरू होता है और कार्तिक पुर्णिमा तक जारी रहता है जिसमें कार्तिक पुर्णिमा वाला दिन सबसे महत्यपून है यह मेला भगवान ब्रहमा के सम्मान में आयुजित किया जाता है जिनका एक मात्र मंदिर पुषकर में है मानेता यह भी है कि पुषकर जील में कार्तिक पुर्णिमा पर इसनान करने पर मुक्ष की प्राप्ति होती है तमिल नाडू में इस दिन कार्थिकाई दीपम नाम का पर्व मनाया जाता है जहां पुर्णिमा कृतिका नक्षत्र से मेल खाती है लोग अपने घरों के बाहर दियों की हलकी रोशनी करते हैं साथ ही तिरुवन्ना मलाई में कार्थिकाई दीपम मनाने के लिए दस दिवसिये वार्षिक उत्सव आयूजित किया जाता है अगली कथा माता तुलसी से संबंधित है मानेताओं के अनुसार तुलसी माता का विवाह देव उठनी एकादशी के दिन भगवान विश्नु के शालिग्राम रूप के साथ हुआ था और पुनिमा के दिन दुलसी माता का बैकूंट धाम में आगमन हुआ था सीख धर्म में भी कार्तिक पुनिमा का विशेश महत्व है मानेता है कि इसी दिन सीख धर्म की इस्थापना हुई थी और सीखों के प्रथम गुरु गुरुनानक देवजी का जर्म हुआ था सीक धर्म के अनुयाई इस दिन को गुरुपर्व, प्रकाश पर्व और गुरुनानक जयनती के रूप में मनाते हैं सीक धर्म के साथ साथ जैन धर्म में भी इस पर्व का विशेश महत्व है जैन धर्म में कार्तिक पुर्णीमा के दिन पालिताना की तीर्थियात्रा करने की परंपरा है शुभ यात्रा निकालने के लिए हजारों जैन तीर्थियात्री कार्तिक पुर्णीमा के दिन पालिताना तालुका की शत्रुण्जे पहाडियों की तलहटी में जमा होते हैं जैन धर्म के लोगों के लिए यह दिन बहुत ही शुह माना जाता है यह दिन पैदल चलने के लिए भी अधिक महत्व रखता है क्यूंकि चातुरमास के चार महीनों के दोरान पहाड़ियों को जनता के लिए बंद कर दिया जाता है और कार्तिक पूर्णी मा के दिन प्रभुक के द्वार अनुयाईयों के लिए खोल दिये जाते है इस वीडियो के लिए बस इतना ही आशा है कि इस्वर अपने हर संभव रूप में आपके जीवन में खुशाली लाए धन्यवाद हिंदू रिचोर्स को सब्सक्राइब करना और बेल आइकोन को क्लिक करना ना भूले धन्यवाद